पहला कोशन आपके सामने है कि चंद्रगुप्त मौर का पुत्र कौन था शही जबाब होगा आपसाने बिंदुसार बिंदुसार जो है वो शमराट चंद्रगुप्त मौर के पुत्र रहे हैं और बिंदुसार को जो है अमित्र घाद भी कहा जाता है और इनानी इतिहासकार इ पुकारते थे बात आती है चंद्रगुप्त दुतिये तो चंद्रगुप्त दुतिये किसके पुत्र थे तो इनके जो पिता का नाम था नाम था वो क्या था वो नाम था समुद्रगुप्त ठीक है असोक की अगर बात की जा तो असोक के पीता का नाम बिंदुशार था बिंबुशार किसके लड़के थे देखी यहाँ पर जो है बिंबसार है और बिंदुशार है ठीक है तो कन्फ्यूज नहीं होना है बिंबसार के पीता का नाम क्या था अर्थाद ये कि इसके लड़के थे तो आप कह सकते हैं कि भाटिया के लड़के थे ठीक है कोशन नमबर दूसरा है पानिपद की दूतिये लड़ाई किंदो सेनाओ के बीच लड़ी गई थी आपका सही जबाब होगा आपसन सी अगबर तथा हेमू के मद्ध कब हुई थी दूतिये लड़ाई तो यह हुई थी पाँच नमबर पाँच नमबर सन कौन सथा पंदरा सो चबबी सीजबी को वही पर जो पहले लड़ाई हुई थी वो बाबर तथा लोदी के बीच हुई थी जिसमें की बाबर विजई हुआ था और अगबर तथा हेमू के बीच जो लड़ाई हुई थी इसमें अगबर विजई हुई थे तो जो प्रतम लड़ाई हुई थी बाबर तथा लोदी के मद्ध या पहली जो लड़ाई हुई थी वह 21 अपरेल 1526 इसबी को हुई थी ठीक है वहें पर बाबर्त था राणा सांगा के बीद जो तीसरी लड़ाई हुई थी 14 जनवरी 1761 भी में लड़ाई हुई थी तीसरी ठीक है तो इस तरह इसको ध्यान रखना है आगे चलते हैं तीसरा कोश्चन है कि शमराट हर्स ने अपनी राजदानी थाने स्वर से कहां हस्तांत्रित की थी सही जबाब क्या होगा दोस्तों सही जबाब होगा option C कन्नोज ठीक है तो आप कह सकते हैं कि जो चीनी श्रोत रहे उनसे पता चलता था कि जो हर्स यों राजदानी थी थाने स्वर से कहां ट्रांसफर किया था तो कन्नोज ट्रांसफर किया था ताकि वो राजदानी कारियों में पूरी सहायता प्रदान कर सके question number 4 है कि जेजाग भुक्ती प्राची ने नाम क्या था तो जेजाग भुक्ती जो है किसका प्राची नाम था तो आपका सही जबाब हो क्या होगा बुंदेल खंड आपसन भी यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा ठीक है और चंदेल बंस के संस्थापक जो ननुक थे उनके जो पौत्र रहे नाम था जैसिंग जिनको जेजाग के नाम से भी जानते थे तो यह प्रदेश का जो नाम रखा गया था तो जेजाग भुक्ती कहलाया था ठीक है तो याद रखना है आगी चलते हैं प्रशन संख्या पांचवा है कि महमूद गजनबी का दर्वारी इतिहासकार कौन था सही जबाब क्या होगा दोस्तों सही जबाब होगा आप संबी उतबी महमूद गजनबी सिच्छित योम सुसब्य था वा विद्वान योम कलाकारों कर सम्मान करता था उसका दर्वारी इतिहासकार कौन था उतबी इनकी जो उतबी है इनकी कुछ ना इन्होंने कुछ गरंथ की रचना की है जैसे कि किताब उल्यामिनी है अगर एक्जाम में पूँचा जाता है तो पता होना चाहिए किताब उल्यामिनी ठीक है किताब उल यामिनी किसके लिखी द्वारा रचित है तो ये ग्रंथ है रचना की गई है उत्वी की द्वारा साथी तारीखे ए एक्जाम में पूछा जाता है तारीखे ए ठीक है तारीखे ए यामिनी तो ये भी जो है उत्वी की द्वारा ही रचित ग्रंथ है प्रस्न संख्या 6 है कि निमलिकित में से कौन एक युग्म सुमेलित नहीं है तीन सही है एक गलत सुमेलित है पहला दे रखा है कि दीवाने मुस्थकराज अलाउद दिन खिलजी का रहा तो आप कह सकते हैं दीवाने मुस्थकराज जो रहा वो राजस्सो विभाग रहा वो किसका रहा तो ये जो है अलाउद दिन खिलजी के प्रसासन काल में इस विभाग का नाम रहा है ठीक है राजस्सो विभाग वहीं पर दीवाने अमीर को ही तो दीवाने जो अमीर को ही एक क्रिसी विभाग है जो कि मुहम्मद बिन तुगलग दीवाने खैरात की अगर बात की जाए तो दीवाने जो खैरात है वहां फिरोज तुगलग का है किसका है फिरोज तुगलग का ठीक है जबकि जो दीवाने रियासत है न किसका है तो दीवाने जो रियासत है यहाँ पर जैसे कि आपसन में दे रखा है बल्बन तो बल्बन का नहीं है दीवाने जो रियासत है वो किसका है तो दीवाने जो रियासत है वह अलाउद्दिन खिल जी का है जो कि एक बाजार नियंत्रन विभाग हुआ करता था ठीक है जबकि दीवाने खैरात मतलब दान, दान भी भाग जाए, ठीक है, तो फिरूज सा, तो यहाँ पर आप क्या रगाएंगे, यह बलबन वाला नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर होना चाहिए था, अलाउद्दिन खिल जी, ठीक है, तो यहाँ पर आपसन क्या हो जाएगा सही, आपसन D आगे चलते हैं, बेदों की और लोटो, तो बेदों की और लोटो नारा किस ने दिया था, तो सही जबाब क्या होगा, आपसन B, स्वामी दयानन्द सरस्वती, स्वामी दयानन्द सरस्वती ने 1875 इसबी में, बंबई में एक शमाज की अस्थापना की थी, उपको पता होना चाहिए एकजाम में पूंछा भी जाता है तो ये इक समाज था उसका नाम था आरिये समाज ठीक है तो आरे समाज की अस्थापना भी किस ने की थी दयनंद सरस्वती बेदो की और लोटो का नारा किस ने दिया दयनंद सरस्वती ठीक है तो यह important तथ अगे चलते हैं अगला जो प्रस्ण है मात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे तो आपका सही जबाब होगा आपसन डी गोपाल गृष्ण गोखले नेक्स है कि सुभाज चंद्र बोश के राजनीतिक गुरु कौन थे तो आपका सही जबाब क्या होगा दोस्तों सही जिनको देश बंधु के नाम से भी जाना जाता है ठीट है आगे चलते हैं क्वेशन नम्बर दस है आयनस्वर बताईए क्या होगा 1919 में जम मांटेंग्यू चेम सफोर्ड अधनियम पास हुआ था तब इंगलेंड के प्रधार मंत्री कौन थे साइज जबाब होगा आपका बताईए साइज जबाब होगा आप सने लायड जार्ज लायड जार्ज जो है इंगलेंड के प्रधार मंत्री थे जो लगभग रहे वो 1916 से ले करके 22 तक ठीक है तो इसके अगर बीच में कोई घटनाई पूछी जाती है तो आपको मालुम होना चाहिए कि उस समय जो है प्रधार मंत्री इंगलेंड के कौन थे जार्ज लायड ठीक है आगे चलते हैं क्वेशन नमबर 11 है बिस सुमे काफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है तो सही जबाब क्या होगा दोस्तों सही जबाब होगा ब्राजील कौन सा है देशन नमबर 11 है नेक्स्ट छेत्रफल और पर प्रिथीवी का सबसे बड़ा महाद्यूप कौन सा है तो सिंपल सा कोश्चन है आपसन इसका हो जाएगा बी को एसिया ठीक है एसिया कंटिनेंट है एसिया के बाद कौन सा आता है एसिया के बाद आजाता है अफरीका है अफ आस्ट्रेलिया है तो मालूम होना चाहिए कि सबसे बड़ा जो कंटिनेंट है महाद्यूप है वह है एसिया है और सबसे छोटा कौन सा है आस्ट्रेलिया है ठीक है आगे चलते हैं प्रस्न संख्या 13 है बिल्कुल हलवा कोश्चन है कि भारत के कि सराज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमी तटरे खा है यानि सबसे लंबी जो तटरे खा है समधुरिकी वह किस राज्य में है तो आपको बताना है सही जबाब आपसन भी गुजरात भारत में लिगनाइट का सही है तो सही जबाब होगा आपका आपसन भी गंगा स्वयत क्रांती का संबंध किस से है तो सही जबाब होगा आपका आपसन भी दुग्द क्रांती से दुग्द क्रांती के जनक कौन माने जाते हैं तो वर्गीज कूरियन ठीक है किसको माना जाता है वर्गीज कूरियन को साथ ही आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों अगर operation flood पूछा जाता है तो operation जो flood है वो किस से related है तो याद रखना है दुग दूत पादन से ही related है जबकि आप बात करेंगे गेहूत पादन का तो यह white revolution में स्वारी green revolution में ठीक है हरित करांती के तहद इसमिगी हूँ और शावल गयरा की बात की जाती है तो आप कहेंगे कि बाकी आप जानते हैं कि जो green revolution रहा जनक किसको माना जाता है तो green revolution के जनक है वो MS स्वामी नाथन है ठीक है जबकि दुख दूख पादन के कौन है तो वर्गीज कूरियन ठीक है तो बस इतना याद रखिए आगे चलते हैं अगला question है कि भारती रिजर्बाइंक का रास्टिय करण किस बर्स में हुआ था तो भारती रिजर्बाइंक का जो रास्टिय करण हुआ था वहां बर्स 1925 इसबी में हुआ था कब एक जनवरी 1925 इसबी को जो है इसका नेशनलाइजेशन रास्टिय करण किया गया था और आर्बियाई की अस्थापना कब हुई थी दोस्तों तो एक अप्रेल बर्स 1935 इसबी में ठीक है एक अप्रेल 1935 में लेकिन नेशनलाइजेशन कब हुआ RBI का तो एक जनवरी 1945 में ठीक है आगे चलते हैं Question number 18 है कि भारत का आर्थिक सर्वेक्षण जो एकोनामिक सर्वे जो जारी किया जाता है प्रतीक बरस तो आपका सही जबाब क्या होगा दोस्तों सही जबाब होगा भारत सरकार की बित्रमंत्राले के द्वारा बित्रमंत्राले के अंडर एक विभाग आता है जिसका नाम है एकोनामिक डिपार्टमेंट आपका सकते हैं आर्थिक विभाग द्वारा जो है जारी किया जाता है ठीक है आगे चलते हैं बाकी आपको मालुम होगा बेसिक जो अर्थिक समिक्षा होती है अर्थिक सर्वेच्ण में अर्थव्यवस्था कि जो नीतिगत समिक्षा है वो प्रस्तुत की जाती है ठीक है और जो पिछले बित्तिय बर्स में अर्थ व्यवस्था की जो कुछ प्रदर्शन से संबाधित आकड़ यूम तत्य भी संग्रहित होते हैं आगे चलते हैं अगला प्रस्ण है कि भारत में सीमान्त जूत का आकार कितना है तो सीमान्त जूत का जो आकार होता है दोस्तों वहाँ एक हेक्टियर से कम होता है और अगर मध्यम आकार पूछा जाएगा तो आपका सही जबाब क्या होगा पाँच से ले करके 10 hectare और 10 hectare या 10 hectare से अगर अधिक होता है तो ब्रियाताकार हो जाता है आगे चलते हैं किसे plastic money कहा जाता है option B यहाँ सही जबाब हो जाएगा credit card होगे, debit card होगे ठीक है यह सभी क्या है plastic card है question number 21 है निम लिखित में से किसन उच्छेद में इंडिया को भारत भी कहा गया है तो सबसे पहले आप जब article number 1 पढ़ेंगे उसमें class 1 में लिखा है इंडिया that is भारत तो option यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा question number 22 है भारतिय सम्विधान में कितने मौल करतब उलिखित है सही जबाब होगा आप संटी 11 जो है मौल करतब जो है दिये गए है अगर पूछा जाएगा कि मौल करतब को कब जोड़ा गया है तो 42 शम्विधान संसुधन 1976 में जोड़ा गया था ठीक है साथ ही अगर पूछा जाता है कि जो सम्विधान में जोड़े गये थे सुरुवाती में तो कितने मौल अधिकार रहे हैं तो 10 रहे हैं जो कि 11 जो क्लाज नमबर 11 जोड़ा गया 11 मौल करतब जिसमें 26 सम्विधान के तहट जो है उसको जोड़ा गया है और जिसमें कहा गया है कि 6-14 बरस के जो आई कि वच्चे होंगे उनके parents की जिम्मेदारी होगी कि उनको जो है वो educate करें ठीक है मूल करतब होगा parents की ठीक है 6-14 बरस तक की आई अगला question number 23 है कि स्वतंत्र भारत की लोक्षभा का पहला अध्यक्ष कौन था तो सही जबाब होगा आपका option D ZB मालवंकर ठीक है यानि गडेश बासुदिवा मालवंकर थी question number 24 है कि इलहाबाद उच्च न्याले की अस्थापना कब हुई थी सही जबाब होगा आपका option B यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा इलहाबाद उच्च न्याले तो बरतमान में आप देखेंगे लेकिन जब इसकी अस्थापना हुई थी 1861 के भारतिय उच्च न्याले अधियम के तहत ठीक है तो उसमें जो है 1866 में जो अस्थापना हुई थी वो आगरा में अस्थापना की गई थी बाद में ट्रांसफर कर दी गई तीन साल बाद यानि 1879 इस भी में कहां इलहाबाद में ठीक है आगे चलते है प्रशन संख्या 25 है कि नगर पालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीटे आरक्षित होती है तो सही जबाब होगा आपका आप्सन सी ठीक है तो नगर पालिका हो या नगर जो आपका ग्राम पंचायत होता है उसमें भी महिलाओं के लिए जो आरक्षित सीटे होती है कुल सीटों की संख्या का एक बटे तीन जो हो आरक्षित होता है नगर पालिका को एड़ कप किया गया था 74 शमेधान संसुधन के तह आइड़ किया गया था वहीं अगर जो ग्राम पंचायत होता है तो ग्राम पंचायत को की संमेधान संसुधन के तहर 73 शमेधान संसुधन के तह arguments तो ये सारी चीज़े आप्-टुदर नोट आप देखेंगे Question number 27 है कि आवर्त साड़ी के रूप में तत्यों का बर्गी करने में लेकित में से किसने जो है वो सर्व प्रथम किया था तो सर्व प्रथम किसने किया था दोस्तों तो यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा आपका option A. मेंडलीव Question number 28 है आग को बुझाने के लिए जो प्रियोग तो गैस होती है कौन सी होती है तो सही जबाब होगा option C. कारबन डायाकसाइड यूरिया किसमे संसलेशित होता है सही जबाब होगा option A. यकिर्त में इंसुलिन किसमे शक्रिये होते है सही जबाब होगा अगनास है में option A is correct answer अब Question number 36 की ओर चलते है ठीक है और रिजनिंग और जो आपका टेबल और ग्राब की question उसको last में किया जाएगा पहले GKGS को finish कर लिया जाता है ठीक है प्रतिकूल का बिलोम क्या होगा दोस्तो तो प्रतिकूल का जो बिलोम होगा वह होगा अनुलोम शमान का समान हो आता है अनुशार का प्रतिशार होता आता है ठीक है यहां पर ध्यान देना है कि प्रतिकूल का विलूम क्या होगा अनुकूल आपसंस यहां पर सही जबाब होगा कोईशन नमबर 37 है सब्द दिया है अनुवय तो अनुवय का जो संध विच्छेद है वह के होगा तो सही जब तो सही जवाब हो जाएगा इर्षया से जल उठना आपसन भी सही जवाब होगा Q39 है कि कभी का इस्तिरिलिंग क्या होगा कभी का इस्तिरिलिंग होगा आपसन C कव यत्री कोशन नमबर 40 है वहां इस तरी जिसका पती परदेश या विदेश गया हो वाकी के लिए एक शब्द क्या होगा तो दोस्तो इसका सही जबाब होगा आप्शन C प्रोशित पती का आप्शन C यहां पर सही जबाब हो जाएगा ठीक है इसके बाद अगर बात की जाए नहोडग इसको कहा जाता है एक वाक्यांस में तो नहोडग के लिए जो की नई ब्याही हुई जैसे की कोई नई नवेली इस्त्री है नई ब्याही हुई जो इस्त्री है उनको कहा जाता है नहोडग वहीं पर बात किया जाए प्रवत्ष्य पत प्रवच्य पतिका जो कहा जाता है एक शब्द में किस के लिए है तो किस वाक्यांस के लिए होगा तो इसके लिए जो है जैसे जो बियोग की कलपना से दुखी हो और उसका जो है इस त्री के जो पति है विदेश चला गया हो और उनके बियोग में क्या है बियोग की कलपना स जा रहे हैं यहां पर तो आगध पति का लिए जो होता है वहां इस तरी जिसका पती अभी परदेश से लौटा हो उसे आगध पति का कहते हैं ठीक है तो यह सारी चीजें आगे चलते हैं प्रस्ण संख्या 51 है कि जून 2021 में आर्थिक मामलों की मंत्र मंडलिय समित ने गहरे शमुद्र अभियान को मंजूरी प्रदान की है गहरे शमुद्र अभियान देड़ डीप ओसीन मिसन की यहां पर बात की जा रही है और इस अभियान को चरण बद्ध ढंग से लागू करने ह तो पांच वर्ष की यवदि में इसकी अनुमानित जो लागित रासी है वहां कितनी होगी तो यहां पर जो सही जबाब हो जाएगा दोस्तों वह होगा आपसन कोशन नमबर 52 है अंतरराश्टिये छुद्रग्रह दिवस कब मनाय जाता है सही जबाब होगा आपसने 30 जून को कब 30 जून को मनाय जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला कोशन नमबर 53 है कि करिसी विश्व विद्याले के करिसी बैज्यानिकों ने अमरूद की एक अनोखी किस्म दड़िश काला अमरूद बिक्सित किया है सही जबाब हो जाएगा आपका आपसन बी बिहार क्रिसी विश्व बिद्याले भागलपूर कोईशन नमबर 54 है दो जून दो हजार इकीस को किसे दो हजार इकीस के प्रतिश्ठीत इंटरनेशनल बुगर प्राइज से सम्मानित करने की घोसड़ा की गई है तो इनका नाम क्या है इनका नाम है डेविड डियोप आपसन डी यहां पर सही जबाब हो जाएगा इनको किसलिए यह प्रदान किया गया है तो उनकी पुस्तक रही आइट नाइट आल ब्लड इस ब्लैक कोईशन नमबर 55 है जून दो हजार इकीस में संपन कोईशन नमबर 56 जव प्रदोगी की विभाग राष्टिय रोग प्रतिरिक्षन संस्थान को भारत के पहले स्वदेशी ट्यूमर एंटीजन यस पीजी 9 यस पीजी 9 के लिए ट्रेड मार्क प्राप्त हुआ है और भारत के पहले स्वदेशी ट्यूमर एंटीजन यस पीजी 9 की जुखोज बर्स 1998 में किसकी द्वारा की गई थी तो दोस्तों यहाँ पर सही जबाब क्या होगा यहाँ पर जो सही जबाब हो जाएगा वह होगा आपका आप्शन नंबर B डाक्टर अनिल सोरी अगला प्रस्न है प्रस्न नंबर है 57 की मई 2021 में प्रथम ACA प्रशांत सर्वजनिक छेत्र साइबर सुरक्षा कारी-कारी परशद का सुबारंब किसके द्वारा किया गया सही जबाब होगा आपका आप्शन C Microsoft के द्वारा ठीक है तो याद रखना है और इसकी सुरवात इस छेत्र के साथ बाजारों में की गई है शाइबर सुरक्षा कारिकारी परिषद में दैसे की बुर्णोई, इंडोनेसिया, मलेसिया, कोरिया, फिलिक्पेन, सिंगापूर और थाइलेंड के पंदरा नीत निर्माताभीस में सामिल हैं कोरिशन नमबर 58 है कि जून 2021 में 31 में फारत थाइलेंड शावनबित गस्त 2021 का आयूजन किया गया और इस समुद्रिश नौसन ने अभ्यास का आयूजन किस वरस से किया जा रहा है तो यहाँ पर सही जबाब क्या होगा दोस्तों सही जबाब हो जाएगा आपका option A. 2005 से कब से 2005 से यह किया जाता है यह नोशनिक अभ्याश है ठीक है शमुद्रि नोशनिक अभ्याश जो कि दिववार्सिक रूप से 2005 से किया जा रहा है ठीक है तो याद रखना अगर आपको मालूम होता कि हम यहाँ पर आप गेस भी कर सकते थे दिवार्सिक तर्वार्सिक तो होगा नहीं तो दिवार्सिक होगा अगर 30 का अधा कर देंगे यह 15 है यहीं पर अगर 20 से माइनस कर दोगे तो 5005 आ जाएगा ठीक है क्योंकि 2021 में होई रहा है थोड़ा ऐसे भी आप दिमाग लगाती तो हो जाता बिना कुछ जाने अगर दिवार्सिक मालूम है थोड़ा बहुत क्वेशन नमबर 60 है कि दिशंबर 2020 में रच्छा मंत्री राजनात सिंग ने कि इस अस्थान पर उन्नत हाइपर्सोनिक विंड टनल परिक्षण सुविधा का उदगाटन किया है तो इसका सही जबाब क्या होगा दोस्तो सही जबाब होगा option ए हैद्राबाद हैद्राबाद तेलांगनामे ये हाइपर्सोनिक बिन्ड टवर परिक्षन का उतधगाटन किया गया है कहां पर तेलांगनामे फिए है इसके साथ ही आपको याद रखना है जो हैद्राबाद है वह किसे स्टेट में आता है तो तेलांगना में ही आता है ठीक है इसके बाद आपको याद रखना है दोस्तों कि जो ये परिक्षण सुविधा का उदगाटन किया गया है इसके पहले और भी कंड्रिया कर चुकी है जैसे कि इसके पहले अमेरिका है उसके बाद रसिया है रसिया के बाद अपना प्यारा भारत भी उसमें सामिल हो गया है, ऐसा परिक्षन करने में, ठीक है, आगे चलते हैं, question number 30, 61 है, कि पीशो किस देश की मुद्रा है, पीशो, पीशो किस देश की मुद्रा है, सही जबाब आपका क्या होगा, सही जबाब हो जाएगा आपका मैक्सिको, ठीक है, जबकि अगर बात की जाए दक्षड कोरिया की तो दक्षड कोरिया की जो मुद्रा है वहां कौन सी है तो दक्षड कोरिया की मुद्रा है दक्षड कोरियन वान जबकि जापान की एन हो जाती है वहें पर इटली के अगर बात की जाए तिटली की मुद्रा होती है यूरो ठीक है क्या होती है यूरो जापान की दक्षण कोरिय दक्षण कोरिय ठीक है याद रखना आगे चलते हैं यह सारी चीजे जो आप बीडियो अगर देखेंगे आपने टू दा पॉइंट नोट वाले में भारत दीश राजधानिया उनकी बात किया जाए अगर सोमनात मंदिर की तो सोमनात मंदिर कहां पर है गुदरात में स्थित है महाबोधी मंदिर कहां पर है तो महामोधी मंदिर बिहार में हो जाएगा रामनात स्वामी मंदिर कहां है तमिलनाडू में कामाख्या मंदिर असम में तो एका सी दो में आ रहा है टू का ए तो टू का ए किसमें आ रहा है यानि इसमें तो यहाँ पर आपसंस सी आप जो है चूज कर लेंगे ठीक है आपसंस सी यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा और थिरीका जैसे बी दिया हुआ है तो थिरीका भी होई रहा है तमिल नाडू फोर का डी महाबोधी मंदिर बिहार आगे चलते हैं अगला कोश्चन भी आपका सुमेलित करना है संगीत दे रखे हैं और किस से रिलेटर है आपको यहाँ पर बताना है उत्रिष्टा इनकी क्या रही है यहाँ पर बात किया जाए असद अली तो असद अली खां जो है किस से किसके रहे यह तो बीड़ा बिश्मिल्ला खा तो सहनाई के लिए काफी इसके बाद अगर बात की जाए टी अनकृष्णन की टी अनकृष्णन एक वाइली नवादक रहे तो एक कैफ ऑल केवल बीजी का अविसमीं और बी में ही दिख रहा है अगर आपने इक ही अगर आपने सही कर ले गए तो आपका 100% confirm अगर एक सही मिल जा रहा है तो आपको और मिलाने की जरूरत नहीं, टाइम पर बाद करने की जरूरत भी नहीं है। तो चलिए यहाँ पर आप ग्यान अर्जन के लिए चीज़ें आप ध्यान दे सकते हैं, आगे चलते हैं। प्रस्ण संख्या 64 है कि इंडिया दे फ्यूचर इज नाओ, किसके द्वारा लिखी गई है, तो सही जबाब हो जाएगा दोस्तों आपका आप संसी ससी थरूर की द्वारा, निम्न में से कि संगठन का मुख्यालय जेनेवा में नहीं है, यानि चार आप संदिये हैं, चार में से तीनों को होता है, लेकिन एक का नहीं है, तो सही जबाब आपका क्या होगा, देखें, विश्व मौसं बिज्ञान संगठन का भी जेनेवा में है, विश्व स्वास संगठन का भी जेनेवा में है, डव्यू टियो, विश्व ब्याबार संगठन का भी जेनेवा में है, ल प्रस्तों नंबर 66 है कि Nobel पूरुषकार प्रतिवर्ष कहा बाटे जाते हैं तो आपका सही जबाब क्या होगा, दोस्तों? सही जबाब हो जाщएगा आपका option b stock Nobel पूरुषकार को जो वित्रण होता है प्रतिवर्ष जो है stock home में किया जाता है और साथ ही आपको थोड़ा मालूम होना चाहिए कि अगर नोबेल पुरुषकार में जो सांती का पुरुषकार है सांती पुरुषकार जो है या इस्टाकोम में नहीं होता है बाकि सभी इस्टाकोम में है ठीक है और सांति के जो प्रुषकार कहां प्रदान किया जाता है तो ओसलो नार्वे में ठीक है कहां ओसलो नार्वे में तो यहां पर थोड़ा ध्यान देना है आगे चलते हैं कोशन नमबर 67 है कि नेमलिखित में से काउन सा पर्याबन का एक आजायो घटक नहीं है ठीक है तो बायोटिक बायोटिक हमने जो लास्ट का आपका टू दा पॉइंट नोट में जो शामान ने जाग रूखता का है सेबस का जो लास्ट टॉपिक है न वहां पर इसको कवर किया गया है कि बायोटिक क्या है नान बायोटिक क्या है ठीक है तो उनको आप जरूर नोपन नोट कबर करिएगा ठीक है तो यहां पर जो दोस्तों सही जबाब होगा 67 का वहां हो जाएगा क्या आप्शन सी यहां पर सही जबाब हो जाएगा Q68 है कि 200 पर्याबन दिवस हर साल कब मना जाता है तो 5 जुन को मना जाता है Q69 है कि छेत्रफल की द्रिष्टी से भारत का सबसे बड़ा राज कौन सा है तो सही जबाब क्या होगा तो सही जबाब हो जाएगा आपका राजस्थान जो हुआ नमबर 1 पर है छेत्रफल की द्रिष्टी से दूसरे पर जो आता है वह हम अध्रप्रदेश है तीसरे पर महारास्ट्र है ठीक है उसके बाद अगर बात किया जा यहीं पर अपने उत्तरप्रदेश की तो उत्तरप्रदेश का जो राइंक आ जाएगा यहीं तीनों के बाद उत्तर प्रदेश की रैंकिंग आती है चौते नंबर पर जो है वो अपना प्यारा उत्तर प्रदेश है छेतर फल की दृष्टी से ठीक है तो चारी याद रखो बाकी जम्मू कस्मी थोड़ा आप जम्मू कस्मी लड़ाक हो गया इनका डिवीजन के पहले से जम्मू कस्मी जम्मू कस्मी पांचमे नंबर पर हुआ करता था छेतर फल की दृष्टी बाद इतना याद रखो नंबर वा नंबर टू नंबर थी और अपना उत्तर प्रदेश ठीक है ये नफ है कोशन नंबर 70 है दोस्तों कि निमलिखित में से कौन सा सोमेलित है बागी तीन सोमेलित नहीं है तो देखिए जो भरत नाट्यम है वह अंदर परदेश का है बिलकुल नहीं भरत नाट्यम तमिल नाडू का है कुंचि पूरी जह है वह अंदर परदेश दिया है तो यह अंदर परदेश का है ठीक है जबकि जो कथक कली है कथक कली केरल की है यह बात बिलकुल सही है तो यहाँ पर आप्शन सी सही हो जाएगा कथक की अगर बात की जाए तो कथक यह अपना उत्तर परदेश का नेत्ति है ठीक है यहाँ पर सही जबाब क्या होगा दोस्तों कथक कली केरल से रेलlio Sylvie tiada है तो याद रखना है कि भरत आ केम कहाँ का है तमिल नाडू का है कुछी पुर्यां द्र परदेश का है कथक कली केरल का है और कथक जू है अत्तर परदेश का है आईए गद्दान्स को पढ़ लेते हैं गद्दान्स दिया है और गद्दान्स की नीचे दो आपको answer questions पूशे गए यहाँ पर पढ़ करके बताना है इस उत्रण का सरवर्था उप्यूग सीरसक क्या हो सकता है यानि सीरसक पूशा गया है गद्दान्स का प्रमपरा का विरू आज समस्त जगत को देखने पर रखने के दो नजरिये हैं एक आसावादी दूसरा निरासावादी इसे सकारात्मक और नकारात्मक द्रिष्टी भी कहते हैं जो आसावादी या नकारात्मक मार्ग पर चलते हैं वह सदयो आनंद की अनभूती प्राप्त करते हैं तथा निर आसावादी या नकारातमक द्रिष्टी वाले दुख के सागर में डूबे रहते हैं और सदा अपने आपको प्रतिस्थापित करने के लिए तर्क किया करते हैं। किसी परंपरा का बिरोध करने से ही प्रतिभा उपर नहीं उठती है। बिरोध से नास होता है इसलिए जगत में सदा आसावाद ही पनपा है। उसने ही महान व्यक्तियों का सिर्जन किया है निरासावाद या कासकारातमक निरासावाद या नकारातमक की नियूँ पर कभी किसी जीवन प्रश्याद का निर्माड नहीं हुआ। यहाँ पर पूंचा जा रहा है सिर्जन क क्या हो सकता है तो आपको पढ़ कर क्या लग रहा है आसावाद की आसा ही जीवन है या आसावादी और निरासावादी। तो यहाँ पर आपको पढ़कर क्या पता चल रहा है कि यहाँ पर आसा की बात की जा रही ठीक है आसावादी होने की तो आसा निरासा होगा नहीं जीवन और आसावाद हो सकता है आसा ही जीवन है ठीक है तो आप दो में कंफिलिक्ट हो रहे हैं तो यहाँ पर उप्युक्त का सही सिर्सक बताना है सरवथा जो उप्युक्त हो ठीक है तो आसा ही जीवन है यहाँ तो जो है सही बैठ नहीं रहा है आसा ही जीवन है यह ची तो यहाँ पर कही गई नहीं कहीं ठीक है कि आसा ही जीवन होता है ठीक है लेकिन हाँ जीवन और आस प्रतिभा उपर नहीं उठती, यहां पर यहीं पूछा गया है, कि प्रतिभा उपर नहीं उठती, कि प्रतिभा उपर नहीं उठती, तो वर्थी इसका क्या होगा, आपसन दिया हुआ है, तो यहां पर सही जो आपसन होगा, दोस्तों, वहां होगा, प्रतिभा नस्त नहीं हो ठीक है क्योंकि यहां पर दिया है कि परंपरा का बिरोध करने से प्रतिभा उपर नहीं उठती यानि कि अगर प्रंपरा का बिरोध नहीं करेंगे तो प्रतिभा क्या है उपर होटी यानि अगर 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 प्रंपरे का बिरोध नहीं करते हैं शुबिकार करते हैं तो आपक पढ़कर कि आपको क्या लग रहा है नकार अत्मक्ता का से क्या हो जाएगा यहां पर सही जबाब होगा आपका निरासावाद ठीक है कोशन नमबर 74 में दिया हुआ है कि निरासावाद दुख के सागर में डूबे रहते हैं और सदा अपने आपको प्रतिस्थापित करने के ल चिंता तो यहां पर सही जबाब हो जाएगा आपका आप्शन डी यहां पर उप्योग तो सभी वाक्या सही है अगला कोशन नमबर 75 पूछा जा रहा है कि आत्मिक आनंद सियासे क्या है तो आत्मिक आनंद सियासे है अहलाद आप्शन यहां पर सही जबाब होगा चलते हैं अगला गद्दांस दिया हुआ है गद्दांस को पढ़कर कि एंस्वर देने हैं आपको ठीक है प्रस्ण देख लीजिए ऐसे परोपकारी लोग सदा पूजे जाते रहेंगे जो कठोर सत्तिकी से कहा गया है निर्बल भावनाओं पर बिजे पाने के लिए किया किये जाने की आवसेक्ता बताई गई है हमारा जीवन सदयो सदा पेंडा बन सकता है यदि हम क्या करें धर्म के आच्रन का उद्देश सी क्या है तो एक सरसरी निगासे आपने देख लिया अब आईए यहाँ पर गद्दांस को पढ़िए गद्दांस दिया है कि मानों के मर्म अस्थल में परोपकार और त्याग जैसे सद्गुणों की जागरिती तभी हो पाती है जब वह अपने तुछ भावतिक जीवन को नगंड समझ कर उत्साह उमंकिशाद दूसरों की सिवा सूसरों सा तथा सतकार करता है यह कठोर सत्य है कि हम भावतिक रूप में इस संसार में सीमित अवद तक ही रहेंगे हमारी मिर्त्यू के बाद हमारे निकट संबंधी मित्र बंदु बांधो जीवन भर हमारे लिए सोका कुल और प्रेमा कुल भी नहीं रहेंगे दुख मिस्रित इस निरबल भावना पर बिजय पाने के लिए तब हमारे अंतरमन में एक विचार उठता है कि क्यों न हम अपने सतकर्मों और सत्गुणों का प्रकास फैला कर सदा सदा के लिए अमर हो जाएं सेवक प्रविर्ती अपना कर ही हम ऐसा आवस्य कर सकते हैं क्या कि सत्गुणों को प्रकास फैला कर सदा सदा के लिए अमर हो जाएं तो अमर होने के लिए क्या करना है सेवक प्रविर्ती अपना कर ही हमको ऐसा कर सकते हैं सारी चीजे हैं अपने नहिश्वार्थ व्यक्तित्तो और परहित कर्मों के बल पर हमेशा के लिए मानविये जीवन हेतु उत्पेनडा बन सकते हैं तो थोड़ा यह यहां तक पढ़ा हुआ है आईए थोड़ा अपने कॉश्चन्स को देख लेते हैं पढ़ते ही जा रहे हैं आईसे लोग पर उपकारी लोग सदा पूजे जाते रहेंगे जो क्या है अभी आपने पढ़ा है ठीक है यह लाइन पढ़ा हुआ है आपने कि सदा जो है वो पूजे जाते रहेंगे सेवक प्रवित्य अपना कर अवस्य ऐसा कर सकते हैं कि सदा सदा के लिए अमर हो जाएं पूजे जाएं ये सारी चीजे यहाँ पर कही गई तो यहाँ पर आपका अंसर हो जाएगा आप संडी यहाँ पर सही जबाब होगा सेवक प्रवित्य अपना कर ठीक है कठोर सत्य किसे कहा गया है तो कठोर सत्य अभी आपने देखा कि कठोर सत्य यही है कहा पर लाइन लाइन कहा गई यह रहे लाइन ठीक है कि कठोर सत्य है कि हम भावतिक रूप में इस अंसार में सीमित यवल तक ही सीमित रहेंगे कटोर सत्य है यह सीमित रहेंगे यहाँ पर पूछा जा रहा है कटोर सत्य है किसी कहा गया है तो भावतिक शरीर को या नि जो शरीर है इसकी नस्वरता की बात की जा रही है आप सेने यहाँ पर सही जबाब हो जाएगा कोशन नमबर 78 है कि निर्बल भावनाओं पर बिजय पाने के लिए क्या किये जाने की आवसकता बताई गई है निर्बल भावनाओं पर बिजय पाने के लिए तो यहाँ पर जो कहा गया है अच्छी भावनाओं पर बिजय पाने के लिए आप क्या करना है आपको अच्छे कर्म करने हैं ठीक है विजय पाने के लिए ये दीखे लिखा यहाँ पर किस निर्बल भावना पर विजय पाने के लिए तब हमारे अंतरमन में एक विचार उठता है कि क्यों न हम अपने सद कर्मों और सद गुणों का प्रकास फैला कर सदा सदा के लिए अमर हो जाएं तो यहाँ पर आपको मिल रहा होगा कि सदा सदा के लिए अमर हो जाना ये चीज तो है नहीं यहाँ पर कहा गया है अच्छे कर्मों से नाम को अमर कर लेना सदा सदा के लिए अमर ठीक है तो यहाँ पर आप संटी इसका उप्योंक में से भी से सीखें प्रड़ा लें तो पेड़ा बन सकता है यदि हम नीश्वार्द भाव से परोपकार करें ठीक है तो आप सन यहाँ पर डी सही जबाब हो जाएगा ठीक है नीश्वार्द भाव से आप परोपकार करें कोईशन नमबर 80 है देखें दोस्तों आपको पीडिया मिली गए आप जो है अच्छे से रिवीजन कर लेना पड़कर के ठीक है यहाँ पर थोड़ा उपर नीची करने में आपको थोड़ा अच्छा भी नहीं लग रहा होगा धर्म के आचरन का उद्देश से क्या है पेपर त कि सिक्षा प्रदान करना है अगले पेज पर चलते हैं प्रहन आपने पढ़ा ही कि धर्म के आचरन का उद्देश से क्या है ठीक है तो धर्म आचरन की धर्म के आचरन का उद्देश से है भी आप संदिया है अच्छे कर्मों और गुणों का प्रकास फैलाना कर्म पर देखिएगा थीक है तो यह सारी चीज़ें जो है आपको देखने को मिलेंगी ठीक है जियोती प्रकास आगे चलते हैं तो यहां पर जो सही जबाब क्या होगा दोस्तों सही जबाब आपका हो जाएगा अप्शन भी ठीक है धर्म की आत्रण का उद्देश है अच्छे कर्मों और गुणों का प्रकास फायलाना that's it